जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बाबा की और माता रानी की असीम कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, ऐसी कामना दिल से करते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता है कि हर रोज़ एक नई से नई वीडियो आप तक लाने की हमारी कोशिश रहती है और आज की जो हमारी वीडियो है वो भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज्ञानवर्धक होने वाली है। इसमें हम जानेंगे कि अगर आपकी शादी में भी जो है रुकावटें आती हैं या शादी लेट होती है, संतान बहुत ज़्यादा लेट हो रही है, संतान जल्दी से नहीं होती है, इसका क्या कारण होता है? कहीं हमारी कुंडली में कोई दोष होता है या फिर हमारे जो है कोई करा कराई की सिस्टम हो सकता है या फिर कोई जो है भूत प्रेत से रिलेटेड जो है कोई कार्य हो सकता है। तो बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप हम हमारे चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे, ऐसी कामना अपने इष्ट देव श्री बालाजी महाराज से करता हूँ और ये प्रार्थना करता हूँ कि आपका परिवार खुशमय हो, मंगलमय हो, आपके घर में कोई भी विवाह कार्य में रुकावट ना आए। अगर विवाह आपका लेट हो रहा है या कोई शादी विवाह में रुकावट आ रही है या संतान का लेट होना, ये क्या कारण का इंडिकेटर हो सकता है, इसके पीछे किस चीज़ का हाथ हो सकता है, क्या हो सकता है? ऐसा मन में कई बारी विडंबना आती है, क्योंकि हम जो ये जो वीडियो बनाते हैं ना, ये उस इसलिए बनाते हैं क्योंकि कई लोग हमारे साथ इस प्रकार के सवाल करते हैं, कंटिन्यू क्वेश्चन करते हैं, हमसे पूछते हैं कि गुरुजी इस पर वीडियो बनाइए, क्योंकि देखो समस्या है तो समाधान भी है। अगर समस्या किसी भी प्रकार की आती है तो उसका समाधान भी होना होता है। और ये समस्या क्यों आ रही है, किस कारण से आ रही है, इसके लिए अगर हमारा जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। समस्या का जो ये कारण है, क्यों है, किस कारण से है, ये जो सबसे बड़ी विवाह का कारण जो होता है ना, अगर लेट होना होता है तो पितरों की समस्या सबसे बड़ी मानी जाती है। कहीं ना कहीं उस घर के जो पितर हैं वो रुष्ट हैं, उस घर के जो पितर हैं वो कहीं ना कहीं ऐसी योनि में गए हुए हैं जहां उनका जो है आदर और भाव नहीं हो रहा, या तो वो किसी प्रेत योनि में है या किसी पिशाच योनि में है। उन पितरों का इस योनि में जाने का कारण ही उस परिवार का कुल होता है। तो वो उस परिवार के ऊपर ऐसा प्रकोप बना के रखते हैं कि इस प्रकार परिवार का ना तो हमने वंश चलने देना, ना इस परिवार के अंदर हम किसी भी प्रकार ना खुशी होने देंगे।
कोई खुशी होने
तो विवाह में कार्य के अंदर इस प्रकार की देरी भी बहुत ज़रूरी होती है और रुकावटें आती हैं।
रुकावट आती है।
और ये जो पितर जो समस्या जो इस प्रकार की होती है, ये किस कारणों से होती है? जैसा कि कईयों के पितर सर्प योनि में चले जाते हैं, काफ़ी लंबे समय तक कोई अकाल मृत्यु घर के अंदर हुई भी होती है तो वो सर्प योनि में उस प्रकार के पितर जो है चले जाते हैं और हमारे वो बार बार इंडिकेटर देते हैं घर के को, बार बार जो आपके घर के बुजुर्ग होते हैं, बड़े होते हैं, उनको बार बार इस प्रकार के इंडिकेटर मिलते हैं, लेकिन वो नहीं समझते कि ये ये किस कारण हो रहा है। तो वो तो वो पितर आपका साथ ही क्यों देंगे, क्यों देंगे जब वो पितर है ही नहीं। जो और हम उनको कहीं ना कहीं भूल गए। जैसा कि हमारे बुजुर्ग लगा लो, हमारे माता पिता लगा लो, हम जो हमारे माता पिता जीते जी हमारे सुख शांति के लिए थे, हमारे को प्रसन्न रखते थे, हमको खुश रखते थे, आज वो माता पिता को मरने के बाद हम उनको याद ही नहीं कर रहे, कोई ऐसा कार्य में याद ही नहीं कर रहे। फिर दूसरा तीसरा कार्य ये भी होता है कि कहीं ना कहीं कुल देवता का रुष्ट होना। कुल देवता, अगर आपके घर का कुल देवता भी रुष्ट है और कुल देवी भी रुष्ट है तो कहीं ना कहीं आपके घर के अंदर विवाह के कार्यों में कोई भी कार्य सही तरीके से नहीं चल पाएगा और करा कराई होने के पूरे के पूरे चांस घर के अंदर रह जाते होते हैं। क्योंकि अगर कुल देवता को नहीं मना के चलते और कोई विवाह का कार्य करने भी जाते हो तो उस विवाह के कार्यों में अड़चने ही अड़चने, अड़चने ही अड़चने, अड़चने अड़चने निरंतर पैदा होती रहती हैं और निरंतर। लेकिन आप सोचते हो पता नहीं यार मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, मेरे बच्चे का विवाह करने जा रहा हूँ लेकिन बार बार ये अड़चने क्यों आ रही है। जैसे ही कहीं रिश्ता देखने गए तो रिश्ता जमता नहीं है, आपके घर में जो रिश्ता देखने वाले आ रहे हैं वो खा कर चले जा रहे हैं और आप कह रहे हो कि रिश्ता हो आ तो रहे हैं लेकिन जम नहीं पा रहे हैं, ऐसा क्या कार्य है। कहीं ना कहीं उस घर के जो पितर है सर्पयोनि के अंदर चले गए हैं और कहीं ना कहीं उसके दौरान उस घर के अंदर बार बार आपका जो विवाह के अंदर रुकावटें कारण आने का कारण सबसे बड़ा यही माना जाता है। तीसरा चौथा कारण ये भी होता है कि अगर घर के अंदर आपका बार बार कोई बच्चे हो रहे हैं और वो मिसकैरेज हो रहे हैं, बार बार बच्चे, अगर रिश्ता हो भी गया, शादी हो भी गई, विवाह हो भी गया, तो बच्चे और संतान हो रही है और पहला संतान हो रही है वो भी बच्चा खराब हो रहा है, बच्चा गर्भपात हो रहा है, बार बार गर्भपात हो रहा है, वो भी एक कारण बार बार पितृदोष का ही है। पितृदोष जब भी जिसके घर के अंदर पितृदोष होगा उसके घर के अंदर गर्भपात की अवस्थाएं निरंतर बढ़, बढ़, बढ़ती रहेंगी और बार बार गर्भपात का होना ये उसी चीज़ का इंडी संकेत है और इंडिकेटर है।
संकेत
अगर इस समस्या से आपको राह
नहीं, जैसे मेरा मानना था ये क्या कि कुंडली से जुड़ी हुई भी क्या समस्या हो सकती है कि कुंडली जो है हमारा ग्रहों का भी इसमें दोष होता हो सकता है क्या?
हाँ, इसमें ये भी बात इनकी सही है, क्योंकि जब कहते हैं ना कि जब विपता आती है तब वो, वो एक जगह से नहीं आती, <laughs> सारी ही तरफ से आ जाती है, क्योंकि जिस प्रकार का एक्शन होगा उसी प्रकार का रिएक्शन होगा।
जब जैसे कि इन्होंने एक बहुत अच्छी बात करी कि कुंडली से रिलेटेड, हाँ कुंडली में भी कई बार बृहस्पति जो है अगर वो डाउन पोजीशन के अंदर है, अगर आपका बृहस्पति, बृहस्पति किससे रिलेटेड हो गया, पितरों से रिलेटेड ही हो गया, क्योंकि बृहस्पति देवताओं का गुरु है।
हाँ जी, हाँ जी,
तो बृहस्पति जो है वो कहीं ना कहीं जो कहीं ना कहीं उस व्यक्ति का सॉलिड नहीं है तो वो पर्सनैलिटी का कारण नहीं बन पाएगा। और दूसरा जो शुक्र ग्रह है वो भी अगर वीक है तो कहीं ना कहीं विवाह के कार्यों में ये देव जो देव दैत्य गुरु और देवता गुरु दोनों का उपयोग होना बहुत जरूरी है।
हाँ जी,
कुंडली में कहीं ना कहीं ग्रहों का, इन ग्रहों का वीक होना ही इंसान की विवाह के अंदर भी रुकावट डालना है। एक काल सर्प योग के कारण भी विवाहों में रुकावट आती है। अधिक से ज़्यादा अगर कुंडली के अंदर काल सर्प योग भी बना हुआ है तो उसके अंदर भी बार बार रुकावटें आती हैं और बार बार अड़चने आती हैं।
हाँ जी,
या फिर कोई ऐसा, आज मैंने एक वीडियो बनाई है कि क्या संकट आशिक भी हो सकते हैं, तो वो क्या डल चुकी है क्या?
हाँ जी, डाल कल डली है।
हाँ, तो कल डली है, तो वो इस प्रकार का भी होता है। जैसे कि कई बच्चों पे इस प्रकार की चीज़ें भी होती हैं कि वो शरीर के अंदर वास करती हैं और वो शारीरिक संबंध नहीं बनाना चाहती किसी और के साथ, तो वो भी एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है कि इसके अंदर की वो रिश्ता ना होने का, क्योंकि रिश्तों में बार बार रुकावट डालने का वो भी बहुत बड़ा कारण है कि विवाह में जो रुकावट आ रही है वो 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 संकट चाहता ही नहीं कि इस इस लड़की का रिश्ता हो या इस लड़के का रिश्ता हो।
और के साथ संकट भी हो सकता
अगर कहीं ना कहीं इस लड़की या लड़के का रिश्ता हो गया तो मेरी जगह जो है इस घर से साफ हो जाएगी। तो कल की वीडियो में आप देख लेना, मैंने उस पर इस प्रकार का इंडिकेटर दे रखा है।
बेता
ये भी बहुत बड़ी समस्याएं होती हैं ये। और कई बार ऐसा होता है कि <clears throat> जैसा कईयों का घर के अंदर एक ऐसी चीज़ छोड़ी जाती है कि जिसके कारण विवाह का सही तरीके से जल्दी ना हो पाना, रिश्ता बार बार टूटना, ये छोकरा मान लो बंधन पाना, विवाह का बंधन पा, पा देना कि बहुत से लोग ऐसे देखो हर प्रकार के, अब कई बार आप सोचते हैं यार हमने तो कुछ किया ही नहीं तो कैसे, कई बार विवाह के कई ऐसी दुश्मनी हो जाती है, अज्ञानतावश भूलवश हम कई बार इस प्रकार के लफ्ज किसी के प्रति बोल देते हैं तो वो उसको क्या पता इतनी बड़ी बात ना लगे और इतनी सी बात लग जाए, तो वो जो दिल पे लगी हुई बात होती है वो करा कराई के रूप में आपके सामने प्रकट हो जाती है और उस करा कराई के कारण ही रुकावटों का कारण जो है विवाह में बड़ा रहता है और निरंतर वो कार्य आपके घर के अंदर, लेकिन हम सम, हम समझते नहीं, हम क्या करते हैं उस चीज़ को भूल जाते हैं।
चलता है।
हमें हम सोचते हैं यार पता नहीं क्या दिक्कत आ गई, हम किसी किसी ऐसे ज्योतिष के पास जाते हैं या ऐसा कार्य करने के लिए प्रयास करते हैं, लेकिन फिर भी हमारा कार्य बन नहीं पाता और फिर भी हमारा कार्य रुकावट में आता है। तो मैंने ये कुछ इंडिकेटर्स आपको बताए हैं, बताने बहुत ज़रूरी थे क्योंकि बहुत से लोगों के क्वेश्चन इसके ऊपर निरंतर बने हुए हैं कि गुरुजी आप तो भूत प्रेतों से रिलेटेड कार्य बताते हो, कोई विवाह से रिलेटेड भी बताओ, हम हम हमने भी तो अपना विवाह कराना है, दूसरों का समाधान करते हो तो हमारा भी करो, क्योंकि एक बार नहीं कई बार इस प्रकार के जो क्वेश्चन है हमारे साथ लोगों ने रख चुके हैं। तो हमने सोचा क्यों ना आप वो आज उन व्यक्तियों के जो लोग बैचलर हैं तो उनके लिए भी ये कार्य हम बता दीजिए कि ताकि वो भी समझ जाएं कि अपने घर के अंदर इस प्रकार की क्या दिक्कत हो रही है, क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्या समस्या हो रही है, इस दिक्कत से वो भी थोड़ा सा ज्ञात हो जाए। तो भैया जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। ये कुछ इंडिकेटर्स हमने दिए हैं आपको ज्ञात करने कि ऐसा हम सोचते हैं कि आपको हर वीडियो अच्छी से अच्छी लेकर आए, लेकिन हर प्रकार की समस्या से रिलेटेड वीडियो हम बना रहे हैं। अगर आप भी चाहते हो कि कोई ऐसे ऐसे टॉपिक पे आपको वीडियो बनाए जिससे जन कल्याण हो, सभी का कल्याण हो सके, तो इसके लिए आप कमेंट बॉक्स में भी आप लिख सकते हो। और जय बालाजी जय सीताराम का नाम जरूर लिखे करो, ताकि इससे हमारा मन मनोबल और भी बढ़ता है और श्री बालाजी महाराज का आशीर्वाद भी हमारे ऊपर निरंतर बरसता रहता है। तो भैया जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे और जय माता की।